नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूँ आपके साथ अश्विनी सरोही। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ। अलवर में वसुंधरा राजे समर्थक मंच का कार्यक्रम हुआ। इस दौरान पदाधिकारियों ने वसुंधरा राजे को प्रदेश में मुख्यमंत्री का चेहरा बनाने की मांग की। उन्होंने कहा कि प्रदेश में अगर भाजपा की सरकार बनानी है तो वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री का चेहरा बनाना होगा, क्योंकि प्रदेश की जनता उनको पसंद करती है। जिस तरह से देश भर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लोग पसंद करते हैं, उसी तरह से प्रदेश में वसुंधरा राजे ने अपने कार्यकाल के दौरान बेहतर काम किया। पिछड़े प्रदेश में विकासशील प्रदेश बनाने का काम किया है।
देखिए, मैं आपकी बात का स्पष्ट जवाब देता हूँ कि हर व्यक्ति के अपने अपने समर्थक होते हैं। देखिए, मोदी विकास मंच बना हुआ है, उसमें मोदी जी के समर्थक आएंगे। ये वसुंधरा राजे समर्थक मंच है। केवल मात्र हम वसुंधरा जी के शासनकाल की उपलब्धियां, नीतियां, योजनाओं को Rajasthan की जनता के सामने लाने के लिए ये काम कर रहे हैं। इसके लिए सारे ये जो काम करने वाले जितने भी ये लोग हैं, सब भारतीय जनता पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ता और प्रदेश स्तर पर अपनी सेवाएं देने वाले लोग हैं।
जिले की जनता की पानी की समस्या के समाधान के लिए जिला कलेक्टर खुद गेंती फावड़ा चला रहे हैं, साथ ही परातों में कचरा भी भरकर डोह रहे हैं। आईएएस अधिकारी दौसा जिले के कलेक्टर कमर उल जमान चौधरी, जो पिछले एक माह से प्रत्येक रविवार को परंपरागत प्राचीन जल स्रोतों की साफ सफाई का अभियान चलाकर श्रमदान कर रहे हैं। दरअसल दौसा जिले के लोग पिछले लंबे समय से पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। Rajasthan सरकार के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के ओएसडी लोकेश शर्मा के बिदियाद आने पर सद्भावना जन जागृति संस्था के सदस्यों और जागरूक नागरिकों के एक प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात कर बोरावड़ को नगरपालिका गठित करने पर आभार व्यक्त किया। प्रतिनिधिमंडल ने लोकेश शर्मा से मांग करते हुए कहा कि बोरावड़ नगरपालिका तो बन चुकी है, लेकिन संसाधनों के अभाव में नगरपालिका कार्य सुचारू नहीं होने की वजह से पिछले छह माह से बोरावड़ का विकास कार्य ठप पड़ा है। आमजन को छोटे-छोटे कार्यों के लिए भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बहरोड दिल्ली Jaipur नेशनल हाईवे 48 पर बहरोड के दहमी गांव के पास भूसे से भरी ट्रैक्टर-ट्रॉली पलट जाने के बाद हाईवे पर लंबा जाम लग गया। हादसे की सूचना लगते ही बहरोड पुलिस मौके पर पहुंची और पूरे मामले की जानकारी लेकर मौके पर क्रेन को बुलाकर ट्रैक्टर-ट्रॉली को एक साइड हटाया गया। ट्रैक्टर चालक ने बताया कि वो पंजाब से भूसा भरकर पावटा Jaipur ले जा रहे थे और जैसे ही बहरोड के दहमी गांव के पास पहुंचे तो अचानक ट्रैक्टर-ट्रॉली का संतुलन बिगड़ गया और ट्रैक्टर-ट्रॉली पूरे हाईवे के बीच में पलट गई। गनीमत रही कि इस दौरान कोई ट्रैक्टर-ट्रॉली की चपेट में नहीं आया, वरना बड़ा हादसा हो सकता था। विश्व बाल श्रम विरोधी दिवस के अवसर पर जिले में जागरूकता रैली जिला बाल संरक्षण इकाई, बाल कल्याण समिति, Action and Association India and UNICEF के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित की गई। रैली को मुख्य अतिथि जिला कलेक्टर रेणु जयपाल ने नागर सागर कुंड से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। रैली में विशिष्ट अतिथि सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण सुनील यादव, बाल कल्याण समिति अध्यक्ष सीमा पोद्दार, बाल कल्याण समिति सदस्य छुट्टन लाल शर्मा, घनश्याम दुबे मौजूद रहे।
हाँ, इसका उद्देश्य यही है कि बूंदी में कोई भी दुकानदार जो है बच्चों को दुकान पर काम ना कराए।
क्या संदेश देना चाहेंगे?
बचपन जो है ज़िंदगी में एक बार आता है, बचपन सुरक्षित रहे, बचपन में जो है वो पढ़े लिखे और बड़े बने, इस यही समाज का निर्माण करेंगे आज के बच्चे। तो हमारा अच्छा समाज मिले, अच्छे संस्कार मिले बच्चों को, उसके लिए ज़रूरी है कि हम बच्चों को स्कूल भेजें, छोटी उम्र में उनसे काम ना कराएँ। अगर उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है तो प्रशासन को अवगत कराएँ, हम किसी न किसी योजना में उनको पूरा लाभ दिलाएँगे और स्कूल भी फ्री कराएँगे।
Bjp विधानसभा चुनाव से पहले अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए बूथ स्तर पर तमाम कार्य कर रही है। इसी क्रम में बूंदी के न्यू कॉलोनी स्थित सामुदायिक भवन में 14 जून को कोटा के उम्मीद गार्डन में होने वाले ग्रामीण कल्याण सम्मेलन को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं की बैठक ली, जिसमें बूथ कार्यकर्ता और शक्ति केंद्र प्रभारियों की बैठक आयोजित हुई। बैठक में मुख्य अतिथि जिला संगठन प्रभारी अरविंद गर्ग रहे। अध्यक्षता विधायक अशोक डोगरा ने की। अजमेर जिले के मसूदा विधानसभा क्षेत्र के विजयनगर के निकट भीलवाड़ा किशनगढ़ नेशनल हाईवे पर चारभुजा होटल के पास एक खड़े ट्रक ट्रेलर में भीलवाड़ा की ओर से आ रही कार पीछे से घुस गई। हादसा इतना भीषण था कि कार का इंजन निकलकर दूर जाकर गिर गया। कार पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। इस हादसे में एक कार सवार की मौत हो गई, जबकि तीन अन्य घायल हो गए। घायलों को 108 एंबुलेंस से चिकित्सालय लाया गया, जहां पर प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें अजमेर रेफर किया गया। मसूदा विजयनगर रोड पर ग्राम शेरगढ़ के पास एक ट्रक चालक ने लापरवाही से ट्रक चलाते हुए बाइक सवार को टक्कर मार दी। हादसे के बाद घटनास्थल पर ही एक की मौत हो गई, जबकि दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया। जानकारी के अनुसार ग्राम शेरगढ़ निवासी सांवरलाल मसूदा से बाइक शेरगढ़ जा रहा था कि शेरगढ़ के पास ही सामने से तेज गति से आ रहे ट्रक ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।